हे गाईज दिस दिख्षा जुही वेलकम तो माई चैनल इजी टू लेर्ण आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को लॉफ थर्मो डाइनमिक्स इन रिलेशन टू एनर्जी फ्लो एनर्जी फ्लो के सम्मन्ध में थर्मो डाइनमिक्स के लॉफ के बारे में बताऊंगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो चलिए देखते हैं दोनों लॉफ क्या कहते हैं अगर्डिंग टू फर्स लॉफ थर्मो डाइनमिक्स एनर्जी नाइधर वी क्रियेटेड नॉट वी डिस्ट्राइड only each form can be changed means guys energy को ना ही गिएट किया जा सकता है ना ही डिस्ट्रोई किया जा सकता है बस उसको एक form से किसी अधर form में चेंज किया जा सकता है तो चलिए देखते हैं second law के बारे में according to second law of thermodynamics when one form of energy is transferred to another form there is some loss of energy The lost energy is known as free energy The free energy cannot be used in useful works Guys, जब energy को एक form से दूसरे form में convert किया जाता है तो उसमें कुछ energy का loss होता है यह जो lost energy होती है guys इसे free energy के नाम से जाना जाता है और guys इस free energy का use किसी भी useful work में नहीं किया जा सकता है तो guys यह थे thermodynamics के two laws energy flow के बारे में तो guys यहां कुछ points से उसे भी clear कर देते हैं चलिए देखते हैं About 8% of sun energy reaches on the earth in the form of light Out of this energy on 2-4% is used in photosynthesis for the production of food This amount of food is known as gross primary productivity Guys about 8% मतलब 8% के लगभख sun energy जो होती है वो धरती पे पहुंचती है और जिसमें से 2-4% तक की energy पेर पौदो द्वारा photo senses की क्रिया करने में यूज कर लिया जाता है और यह जो होता है process guys इसको gross primary productivity के नाम से जाना जाता है In ecosystem flow of energy takes place in the form of food Guys एक ecosystem में energy flow जो होता है वो food के रूप में place करता है फूट के रूप में भाग लेता है तो guys यह थी आज की मेरी वीडियो यदि आपको वीडियो अच्छी लगती है तो please guys मेरे वीडियो को सेयर करें साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू झाल